नमस्कार दोस्तों, मैं उपेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल anmol study online. दोस्तों कैसे हैं आप सब? क्लास नाइन्थ के प्रिय विद्यार्थियों, आज हम आपके बीच लेकर के आए हैं एसएसटी का इकाई फोर है अर्थशास्त्र, और अर्थशास्त्र से फर्स्ट चैप्टर दोस्तों पालमपुर गांव की कहानी। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला, बने रहिए पूरी वीडियो तक। और दोस्तों बिना देर किए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन सभी को देख लेते हैं, और आप जो भी मैं बताऊंगा कॉपी में नोट करते जाएं और याद कर लेने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है, पालमपुर गांव के लोगों का मुख्य पेशा क्या था? ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पे नौकरी, खेती, बेगारी, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर दो, खेती। पालमपुर गांव के लोगों का मुख्य पेशा खेती है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। पालमपुर गांव में कितने प्रतिशत जनता खेती पर आश्रित थी? पहला पचास प्रतिशत, दूसरा साठ प्रतिशत, तीसरा पचहत्तर प्रतिशत, चौथा इनमें कोई नहीं। तो यहाँ पे सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर थ्री, पचहत्तर प्रतिशत। पालमपुर गांव में पचहत्तर प्रतिशत जनता खेती पर आश्रित थी। आप इसे याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। निम्नलिखित में कौन सा राज्य है जहां आधुनिक कृषि विधि से अपनाई गई है? पहला पंजाब, दूसरा झारखंड, तीसरा उड़ीसा, चौथा इनमें कोई नहीं। तो सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, पंजाब। पंजाब ही एक ऐसा राज्य है जहां आधुनिक कृषि विधि अपनाई गई है। आगे बढ़ते अगले सवाल की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर, खरीफ ऋतु की अवधि क्या है? पहला जून से अक्टूबर, दूसरा नवंबर से अप्रैल, तीसरा अप्रैल से जुलाई, चौथा इनमें से कोई नहीं। यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर एक, जून से अक्टूबर। खरीफ ऋतु की जो अवधि है, फसल की जो अवधि है वो जून से अक्टूबर, आप इसे याद रखिएगा। आगे बढ़ते अगले सवाल की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव, रबी ऋतु की फसल की अवधि है पहला जून से अक्टूबर, दूसरा नवंबर से अप्रैल, तीसरा अप्रैल से अगस्त, चौथा इनमें से कोई नहीं। दोस्तों रबी फसल की अवधि होती है नवंबर से अप्रैल, ऑप्शन नंबर दो यहाँ पे सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं छठा, हरित क्रांति की मुख्य विशेषताएं क्या हैं? पहला गेहूं तथा चावल में अप्रत्याशित वृद्धि, दूसरा ज्वार और बाजरा के उत्पादन में कमी, तीसरा गन्ने की खेती में अप्रत्याशित कमी और चौथा इनमें से कोई नहीं। दोस्तों कमी वाला तो नहीं होगा, अब यहाँ दो है हमारे पास, तीसरा तो नहीं होगा, तो इसका नंबर एक नंबर का सही जवाब होगा गेहूं तथा चावल में अप्रत्याशित वृद्धि को ही हरित क्रांति की मुख्य विशेषताएं हैं। आगे बढ़ते हैं सातवां, पालमपुर में किसान वर्ष में कितनी फसलें उगाते हैं? पहला चार, दूसरा तीन, तीसरा दो, चौथा एक। सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, चार। पालमपुर में किसान वर्ष में चार फसलें उगाते हैं, आप इसे याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। आठवां, एच वाई वी का क्या तात्पर्य है? देखिए दोस्तों ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और ये आपका फर्स्ट टर्म में आने 99% गैसेस है दोस्तों, आप इसे याद रखिएगा और ध्यान दीजिएगा। इसका ऑप्शन देखते हैं। पहला <clears throat> अधिक उत्पादन करने वाले बीज, दूसरा निम्न उत्पादन करने वाले बीज, तीसरा अधिक उत्पादन करने वाले खेत और चौथा निम्न उत्पादन करने वाले खेत। यहाँ पे सही जवाब होगा दोस्तों अधिक उत्पादन करने वाले बीज को एच I H Y भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं। नाइन नंबर, उत्पादन के मुख्य कारक कौन नहीं है? पहला भूमि, दूसरा भौतिक पूंजी, तीसरा मानव पूंजी, चौथा बाजार। तो उत्पादन का मुख्य कारक इसमें कौन कौन है पहले देख लेते हैं। भूमि बहुत ही जरूरी है, भौतिक पूंजी होना चाहिए, मानव पूंजी होना चाहिए, मगर बाजार मुख्य कारक ये नहीं है, ये गौण कारक में आ जाता है। यहाँ पे <clears throat> सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर फोर। अगला सवाल, गेहूं, चना, जौ आदि किस प्रकार की फसलें हैं? पहला रबी फसल, खरीफ फसल, रबी एवं खरीफ, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर एक, रबी फसल। जी हाँ दोस्तों, गेहूं, चना, जौ आदि जो हैं रबी फसलों के उदाहरण हैं। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, पालमपुर गांव के साथ निकटतम कौन सा बड़ा गांव से ये जुड़ हुआ है, जुड़ा हुआ है? तो ऑप्शन है शाहपुर, रायगंज, सोलापुर, गोपालगंज। यहाँ सही जवाब होगा दोस्तों रायगंज, आप इसे याद रखिएगा। पालमपुर गांव के साथ रायगंज गांव का संबंध जो है जुड़ा हुआ है। निकटतम मीन्स निकट में ही है रायगंज, पालमपुर गांव के बगल में रायगंज है दोस्तों, दोनों गांव एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। आगे देखते हैं, भौतिक पूंजी निम्नलिखित में कौन नहीं है? पहला इमारतें, दूसरा मशीनें, तीसरा औजार, चौथा ट्रैक्टर। तो यहाँ पे भौतिक पूंजी के अंतर्गत कौन नहीं है आपको ये पूछा जा रहा है, आप इसे याद रखिएगा। इमारतें भौतिक पूंजी हैं, मशीनें भौतिक पूंजी हैं, औजार भौतिक पूंजी हैं, बट ट्रैक्टर ये भौतिक पूंजी नहीं है। तो यहाँ पे सही जवाब होगा option number four tractor. Tractor दोस्तों ये भौतिक पूंजी नहीं है, आपका ये चल पूंजी है। आगे बढ़ते हैं थर्टीन, भारत में आधुनिक कृषि सर्वप्रथम कहाँ आरंभ की गई थी? पहला पंजाब, हरियाणा, पश्चिम उत्तर प्रदेश, दूसरा मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, तीसरा छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, चौथा झारखंड, बिहार, छत्तीसगढ़। यहाँ पे सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा पंजाब, हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश। इसको याद रखने का मैं ट्रिक बता रहा हूँ दोस्तों, इसका याद रखने का तरीका है हरी पंप, इसे आप इस तरह से याद रखिएगा, हरी पंप।
तो हरी पंप आपको याद रखना है, हरी से हरियाणा, आप प में अनुस्वर पम है तो पंजाब हुआ, आप प से पश्चिम उत्तर प्रदेश हुआ। तो हरी पंप से आपको याद रह जाएगा पंजाब, हरियाणा, पश्चिम उत्तर प्रदेश। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फोर्टीन, खरीफ फसल किस मौसम में होता है? पहला गर्मी ऋतु, दूसरा वर्षा ऋतु, तीसरा सर्दी ऋतु, चौथा बसंत ऋतु। तो दोस्तों खरीफ फसल यहाँ पे ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, वर्षा ऋतु में होता है और इसका समय होता है जून से अक्टूबर, आप इसे याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। पंद्रह, किस खाद्य फसल का उत्पादन हरित क्रांति के कारण बढ़ा हुआ है? मक्का, तेलहन, दूसरा दलहन, चावल, चावल तथा गेहूं और चौथा जौ तथा चावल। यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर तीसरा होगा चावल तथा गेहूं। जी हाँ दोस्तों, अभी एक सवाल पीछे आया था जिसमें हमने देखा था कि हरित क्रांति की मुख्य विशेषताएं, तो वहाँ पे था चावल और गेहूं के उत्पादन में अप्रत्याशित वृद्धि। तो यहाँ पे हरित क्रांति के कारण क्या, किसका उत्पादन बढ़ा है दोस्तों? तो चावल और गेहूं का उत्पादन बढ़ा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, पालमपुर गांव का मुख्य सिंचाई का स्रोत क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और आने वाला है। तो दूसरा है तालाब, तीसरा है नहर और चौथा है नलकूप। तो यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर फोर नलकूप। आप इसे याद रखिएगा, पालमपुर का मुख्य सिंचाई का स्रोत नलकूप है। आगे बढ़ते हैं। सत्रह, हरित क्रांति क्या है? पहला कृषि में विकास, दूसरा दूध की वृद्धि, तीसरा उद्योग में विकास, इनमें से सभी। तो हरित क्रांति खेती में यानी कि जो फसलों का उत्पादन में अप्रत्याशित वृद्धि को हरित क्रांति कहा गया है। मीन्स खेती में विकास, मीन्स कृषि में विकास। ऑप्शन नंबर एक यहाँ पे सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं। अठारह, आर्थिक क्रियाएं कितने प्रकार की होती हैं? पहला दो, दूसरा छः, तीसरा ग्यारह, चौथा बीस। तो यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा दो। आर्थिक क्रियाएं दो प्रकार की होती हैं। आगे बढ़ते हैं। उन्नीस, उन्नीस नंबर, दो हेक्टेयर से अधिक भूमि पर कृषि करने वाले कितने परिवार पालमपुर में हैं? पहला पचहत्तर परिवार, दूसरा साठ परिवार, तीसरा एक सौ पचास परिवार, चौथा दो सौ चालीस परिवार। दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर दो, साठ परिवार। जी हाँ दोस्तों, दो हेक्टेयर से अधिक भूमि पर कृषि करने वाले साठ परिवार पालमपुर में रहते हैं। आप इसे याद रखिएगा, कितने परिवार? साठ परिवार। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। पालमपुर में काम करने वाले कितने प्रतिशत लोग गैर कृषि कार्य में लगे हुए हैं? तो गैर कृषि कार्य में आपको इसके पहले वाले सवाल में आया था कितने प्रतिशत लोग खेती में हैं, तो वहाँ पे था पचहत्तर प्रतिशत। तो यहाँ पे कह रहा है कितने प्रतिशत गैर कृषि में है, तो सौ में पच्चीस घटा देंगे, पचहत्तर घटा देंगे तो पच्चीस प्रतिशत बचेगा जो कि गैर कृषि में है दोस्तों। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं।
अगला सवाल देखते हैं इक्कीस नंबर का, जीविका चलाने के लिए कितने प्रकार के कार्य किए जाते हैं? पहला दो, दूसरा छः, तीसरा ग्यारह और चौथा बीस। अभी हम आपको बताएं, पिछले सवाल में हमने देखा था कि आर्थिक क्रियाएं दो प्रकार की होती हैं, तो आर्थिक क्रियाओं के द्वारा ही जीविका चलाई जाती है। तो जीविका चलाने के लिए दो प्रकार के कार्य किए जाते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे पहला ही सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा मैं इसे छोटा कर लूँ। अब देखते हैं आगे, 1960 की हरित क्रांति किससे किसके साथ जुड़ी हुई थी? तो पहला एच वाई भी बीजों का उपयोग, दूसरा वृक्षारोपण कार्यक्रम, तीसरा मत्स्य विभाग, चौथा दूध उत्पादन। तो दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, एच वाई भी बीजों का उपयोग। इसी के कारण हरित क्रांति जो है में हमें सफलता मिली है। आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी थ्री, पालमपुर के लोग किस निकटवर्ती बड़े गांव को दूध बेचते हैं? जो बड़ा गांव है, निकटवर्ती मीन्स बगल वाला जो निकट में है और वो बड़ा गांव है दोस्तों। तो देखते हैं, पेतमपुरा, दूसरा सिलीगुड़ी, तीसरा शाहपुर और चौथा रायगंज। सही जवाब होगा दोस्तों रायगंज। अभी कुछ इसके कुछ एक दो सवाल पहले हमने देखा था कि पालमपुर के गांव के बगल में कौन सा गांव है, तो रायगंज है दोस्तों। और वहीं पे ये लोग बड़े जो है सो संख्या में जाते हैं और दूध को बेचते हैं वहाँ पे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस, कृषि, पशुपालन, वृक्षारोपण और मछली पालन तथा खनन इत्यादि क्रियाएं क्या कहलाती हैं? पहला चतुर्थी क्रियाएं, दूसरा तृतीय क्रियाएं, चौथा द्वितीय क्रियाएं, चौथा प्राथमिक क्रियाएं। तो यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, प्राथमिक क्रियाएं। जी हाँ, कृषि, पशुपालन, वृक्षारोपण और मछली पालन और खनन उद्योग जो भी है ये सब प्राथमिक क्रियाओं के अंतर्गत आ जाते हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस, पच्चीस नंबर देखते हैं, निम्नांकित में कौन सा सबसे अधिक श्रम आधारित क्षेत्र है? मत, मतलब ये हुआ कि इन चारों में से किसमें ज़्यादा श्रम करना पड़ता है? पहला कृषि, दूसरा मत्स्य पालन, तीसरा मुर्गी पालन, चौथा खनन। दोस्तों कृषि कार्य जो है इसमें ज़्यादा सबसे ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है और अधिक श्रमिकों की आवश्यकता भी होती है। मीन्स यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं छब्बीस, श्वेत क्रांति से क्या समझते हैं? पहला फलों की खेती में विकास, दुग्ध उत्पादन में वृद्धि, तीसरा मछली पालन में वृद्धि, चौथा फूलों की खेती में वृद्धि। तो दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा दूसरा हो जाएगा दुग्ध उत्पादन में वृद्धि। इसको हम श्वेत क्रांति नाम दिया गया है। हरित क्रांति मीन्स फसलों के उत्पादन में वृद्धि और श्वेत क्रांति मतलब दुग्ध उत्पादन में वृद्धि। आप इसे दोनों बातों को आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं सत्ताईस नंबर, मदर डेयरी कहाँ की एक महत्वपूर्ण सहकारी संस्था है? मदर डेयरी जो है ये कहाँ की महत्वपूर्ण संस्था है? पहला गुजरात, दूसरा पंजाब, तीसरा हरियाणा, चौथा दिल्ली। आप इसे याद रखिएगा, इसका सही जवाब होगा दिल्ली होगा दोस्तों। क्यों होगा आपको मैं बता दूं, इसको याद रखने का मैं तरीका बताता हूँ। मदर डेयरी, ठीक है, तो मदर जो है, मदर के पास क्या होता है? दिल होता है दोस्तों। और दिल कहाँ होता है? दिल्ली में है दोस्तों। इस तरह से आप याद रख सकते हैं कि मदर डेयरी दिल्ली की महत्वपूर्ण सहकारी संस्था है।
आगे बढ़ते हैं अट्ठाईस नंबर, अट्ठाईस नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सी एक आर्थिक गतिविधि है? पहला अपने घर पर नर्स का काम, दूसरा स्कूल में शिक्षक का कार्य, तीसरा अपने घर पर डॉक्टर का काम, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे कहता है आर्थिक गतिविधि, आर्थिक गतिविधि उसको कहते हैं जहाँ से हमको दो पैसा आता है, जहाँ से हमको इनकम होता है, ठीक है, जहाँ से हमको आर्थिक आय की प्राप्ति होती है। तो यहाँ पे कहाँ से आर्थिक आय की प्राप्ति होगी? तो अगर अपने घर में नर्स का काम करेंगे तो वहाँ से नहीं होगी, और अपने घर पर डॉक्टर काम करेंगे तो वहाँ भी नहीं होगी, लेकिन अगर स्कूल में शिक्षक का कार्य करेंगे तो वहाँ पे हमको आर्थिक आय की प्राप्ति होगी। मतलब यहाँ पे ये हुआ कि आर्थिक गतिविधि है ये। ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब होगा। तो ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। आगे देखते हैं आज की इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है दोस्तों, हरित क्रांति हमें खाद्यान्न में आत्मनिर्भर बना दिया क्या? सवाल कर रहा है, क्या हरित क्रांति हमें खाद्यान्न में आत्मनिर्भर बना दिया? तो पहला नहीं, दूसरा हाँ, तीसरा कभी कभी और चौथा कभी नहीं। तो यहाँ पे सही जवाब होगा हंड्रेड परसेंट हाँ, हंड्रेड परसेंट हाँ होगा, क्योंकि अभी हम लोग को खाद्यान्न में किसी प्रकार की कमी नहीं होती है, क्योंकि हरित क्रांति जो आया और गेहूं और चावल के उत्पादन में अप्रत्याशित वृद्धि हुई है, जिस कारण लोगों को खाने पीने की कोई दिक्कत नहीं हो रही अभी। और एक बात और, सरकार जो है राशन गरीबों को बांटते, इसे कोई भी आजकल भूखे नहीं मर रहा है। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताइएगा। और आज हमने आपको एसएसटी का अर्थशास्त्र से मतलब Economics से जितने भी सारे महत्वपूर्ण सवाल थे उन सबों को मैंने बता दिया है, तो आप कॉपी में सभी को नोट कर लें और याद कर लें। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक लोगों में शेयर कर दें। साथ ही अगर हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि इस तरह की एजुकेशनल वीडियो पाने के लिए जल्दी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन दबा दें। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।